जय हिंद स्टूडेंट्स, I hope कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, आप सभी की प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। आज MPPSC State Service Exam का मेंस एग्जाम है और दूसरा पेपर आज है। चलिए देखते हैं कि आज जनरल स्टडीज सेकंड पेपर में किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। इसमें दो पार्ट्स में या दो सेक्शन में क्वेश्चंस आते हैं, सेक्शन ए और section B. Section A total 150 number का होता है, सेक्शन बी भी टोटल 150 नंबर का होता है। टोटल नंबर देखें तो 300 नंबर का ये पेपर होता है। सबसे पहले बात करते हैं सेक्शन ए के। क्वेश्चन नंबर वन है, इस प्रश्न में पंद्रह अति लघुत्तरीय उपप्रश्न है। सभी प्रश्न के आंसर आपको दस शब्द में या एक पंक्तियों में करना है। सभी प्रश्न करना है और हर एक क्वेश्चन तीन तीन नंबर के हैं, मतलब कि टोटल 45 नंबर का है। क्वेश्चन नंबर वन है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना के पांच अवयव लिखिए। क्वेश्चन नंबर टू है, भारतीय संविधान में वर्णित स्वतंत्रता के कोई चार पक्ष कौन से हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों का मूल हेतु स्पष्ट कीजिए। क्वेश्चन नंबर फोर है, संघ लोक सेवा आयोग द्वारा भर्ती के कोई दो तरीके लिखिए। क्वेश्चन नंबर फाइव है, नीति आयोग की गतिविधियों की दो प्रमुख श्रेणियां क्या हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, मतदान व्यवहार के चार निर्धारक कारक लिखें। क्वेश्चन नंबर सेवन है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम की तीन प्रमुख विशेषताएं लिखिए। क्वेश्चन नंबर एट है, स्वयं सहायता समूहों के प्रमुख लाभ कौन से हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, चुनावों में मीडिया की भूमिका के विविध रूपों का निरूपण कीजिए। क्वेश्चन नंबर टेन है, दीनदयाल उपाध्याय ने मानवता के कौन से चार उद्देश्य बताए हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, सरदार वल्लभ भाई पटेल के आर्थिक विचार स्पष्ट कीजिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, राम मनोहर लोहिया द्वारा प्रतिपादित नव समाजवाद के कोई दो मूल तत्व बताइए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, एक विषय के रूप में लोक प्रशासन की किन्हीं तीन शाखाओं के नाम लिखिए। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, नियंत्रण के क्षेत्र को प्रभावित करने वाले कोई दो घटक लिखिए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, प्रत्यायोजन के कोई दो लाभ लिखिए। क्वेश्चन नंबर टू है, जिसमें दस लघुत्तरीय उपप्रश्न है। प्रत्येक प्रश्न के आंसर आपको पचास शब्दों में या फिर पांच से छह पंक्तियों में करना है। सभी प्रश्न अनिवार्य हैं करने के लिए और हर एक क्वेश्चन पांच नंबर के हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, न्यायिक सक्रियता न्यायिक अतिविस्तार से कैसे भिन्न है, स्पष्ट कीजिए। नंबर टू है, भारतीय संघवाद सहयोगात्मक संघवाद से प्रतिस्पर्धात्मक संघवाद की ओर अग्रसर हो रहा है, टिप्पणी कीजिए। क्वेश्चन नंबर थ्री है, भारतीय राजनीति जाति के राजनीतिकरण से राजनीति के जातिकरण की ओर अग्रसर है, स्पष्ट कीजिए। क्वेश्चन नंबर फोर है, क्या आप सोचते हैं कि गठबंधन केंद्र और राज्यों की दलीय राजनीति की मुख्य विशेषताएं हैं, विवेचना कीजिए।
क्वेश्चन नंबर फाइव है, भारत के प्रतियोगिता आयोग के कार्यों की विवेचना कीजिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की मुख्य सीमाएं क्या हैं? क्वेश्चन नंबर सेवन है, सामाजिक लोकतंत्र राजनीतिक लोकतंत्र का प्रमुख आधार है। बाबा साहेब अंबेडकर की दृष्टि के आलोक में विवेचना कीजिए। क्वेश्चन नंबर एट है, दीनदयाल उपाध्याय द्वारा प्रतिपादित एकात्मक मानववाद की मुख्य विशेषताओं की व्याख्या कीजिए। क्वेश्चन नंबर नाइन है, परिबद्ध तार्किकता क्या है? निर्णय निर्माण में यह क्या भूमिका निभाती है? क्वेश्चन नंबर टेन है, नवलोक प्रशासन नवलोक प्रबंधन से कैसे भिन्न है? इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री है, इस प्रश्न में पांच दीर्घोत्तरीय उप प्रश्न है। प्रत्येक प्रश्न के आंसर आपको 200 शब्दों में करना है। सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। हर एक क्वेश्चन 11-11 नंबर के हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, भारतीय संविधान पर एक आलोचनात्मक टिप्पणी लिखे अथवा में राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत और मौलिक अधिकारों में अंतर बताइए। क्वेश्चन नंबर टू है, संघ लोक सेवा आयोग का क्या महत्व है? इसमें सुधार हेतु सुझावों का वर्णन कीजिए। अथवा में राजनीतिक दल की परिभाषा दीजिए तथा भारत की दलीय व्यवस्था की प्रमुख विशेषताएं बताइए। क्वेश्चन नंबर थ्री है, केंद्रीय सतर्कता आयोग का कार्यात्मक क्षेत्र क्या है? विल्स ब्लोअर प्रोटेक्शन एक्ट के प्रमुख बिंदुओं पर प्रकाश डालिए। अथवा में प्रतिनिधित्व का क्या अर्थ है? समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के विभिन्न रूपों का वर्णन कीजिए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर है, राम मनोहर लोहिया ने भारत की विशेष परिस्थितियों में सामाजिक न्याय की स्थापना के लिए किस तरह के समाज की संकल्पना की है? विस्तृत विवेचना कीजिए। अथवा में लोकतंत्र के बारे में जयप्रकाश नारायण का दृष्टिकोण समाजवाद और सर्वोदय के लक्ष्य के साथ निकट से जुड़ा है, इस कथन की व्याख्या कीजिए। क्वेश्चन नंबर फाइव है, लोक प्रशासन का महत्व बताइए। लोक प्रशासन कला है अथवा विज्ञान? उचित तर्क सहित उत्तर दीजिए। अथवा में विकास प्रशासन की विशेषताएं बताते हुए भारत में विकास प्रशासन की समस्याओं का उल्लेख कीजिए। इसके बाद सेक्शन बी है, जिसमें उसी टाइप के क्वेश्चन है जैसे कि सेक्शन ए में है। इसका क्रम उसी टाइप से है। क्वेश्चन नंबर वन है, इस प्रश्न में पंद्रह अति लघुत्तरीय उप प्रश्न है। प्रत्येक प्रश्न के उत्तर हेतु दस शब्द में आपको आंसर करना है या फिर एक पंक्ति में। सभी प्रश्न अनिवार्य है और हर एक क्वेश्चन तीन तीन नंबर के हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, राजकोषीय नीति के उपकरण लिखिए। क्वेश्चन नंबर टू है, भारत में किन क्षेत्रों में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश प्रतिबंधित किया गया है? क्वेश्चन नंबर थ्री है, आसियान की स्थापना कब हुई तथा स्थापना के समय इसके सदस्य देश कौन-कौन से थे? क्वेश्चन नंबर फोर है, उद्योग संवर्धन नीति 2021 के प्रमुख उद्देश्य क्या है? मध्य प्रदेश के संदर्भ में बताइए। क्वेश्चन नंबर फाइव है, ग्लोबल स्किल पार्क मध्य प्रदेश में कहाँ है? इसकी स्थापना कब और किसके सहयोग से हुई?
क्वेश्चन नंबर सिक्स है, मध्य प्रदेश में सन 2021 से 22 में सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्योग में कितनी इकाइयों का पंजीयन हुआ तथा कितने व्यक्तियों को रोजगार मिला? क्वेश्चन नंबर सेवन है, सर्व शिक्षा अभियान कब प्रारंभ किया गया था? क्वेश्चन नंबर एट है, 1948 में स्थापित विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? क्वेश्चन नंबर नाइन है, बाल श्रम प्रतिषेध और विनिमय अधिनियम 1986 के अनुसार बाल श्रम क्या है? क्वेश्चन नंबर टेन, जन्म से पूर्व कौन से संस्कार मनाए जाते हैं? क्वेश्चन नंबर इलेवन है, पुरुषार्थों के नाम लिखिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, सही क्रम में आश्रमों के नाम लिखिए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय का क्या उद्देश्य है? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, मध्य प्रदेश के पश्चिमी क्षेत्र की प्रमुख जनजाति तथा उसकी उप जनजातियों के नाम लिखिए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, मध्याह्न भोजन योजना के लिए कौन सा मंत्रालय उत्तरदायी है? इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू है, इस प्रश्न में दस लघुत्तरीय प्रश्न है। प्रत्येक प्रश्न के लिए आपको आंसर पचास शब्दों में या फिर पांच से छह पंक्तियों में करना है। सभी प्रश्न अनिवार्य हैं और हर एक प्रश्न पांच पांच नंबर के हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, भारत में बेरोजगारी दूर करने हेतु सरकार द्वारा किए गए उपायों को बतलाइए। क्वेश्चन नंबर टू है, बैंक दर नीति एवं खुले बाजार की क्रियाओं से आप क्या समझते हैं? क्वेश्चन नंबर थ्री है, मध्य प्रदेश में किसानों की समृद्धि के लिए चलाई जाने वाली योजनाएं लिखिए। क्वेश्चन नंबर फोर है, सेवा क्षेत्र क्या है? मध्य प्रदेश में सेवा क्षेत्र का सकल राज्य मूल्यवर्धन में क्या योगदान है? क्वेश्चन नंबर फाइव है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के प्रमुख तत्व क्या हैं? क्वेश्चन नंबर सिक्स है, ट्रांसजेंडर व्यक्ति को स्वास्थ्य देखभाल सुविधाएं प्रदान करने के लिए सरकार द्वारा क्या उपाय किए जाने चाहिए? क्वेश्चन नंबर सेवन है, हिंदुओं के लिए निर्धारित आठ प्रकार के विवाह लिखिए। क्वेश्चन नंबर एट है, प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना के क्या उद्देश्य हैं? क्वेश्चन नंबर नाइन है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में महिलाओं की शैक्षिक स्थिति क्या है? क्वेश्चन नंबर टेन है, यौन संचारित रोग क्या है और वे एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में कैसे संचारित होते हैं? इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री है, जिसमें पांच दीर्घोत्तरीय प्रश्न है। प्रत्येक प्रश्न के उत्तर आपके 200 शब्दों में देना है। सभी प्रश्न अनिवार्य हैं और हर एक क्वेश्चन 11-11 नंबर के हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, राष्ट्रीय आय की गणना की विभिन्न विधियां लिखिए तथा भारत में राष्ट्रीय आय की गणना किस विधि से की जाती है उल्लेख कीजिए। अथवा में है, भुगतान संतुलन में असाम्यता के कोई पांच प्रमुख कारण लिखिए एवं भारत के संदर्भ में इसे दूर करने के उपाय बताइए। क्वेश्चन नंबर टू है, मध्य प्रदेश में जनसंख्या वृद्धि के कारण और उसका अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव है बतलाइए। अथवा में मध्य प्रदेश में रोजगार की स्थितियों को बेहतर करने हेतु कौन सी योजनाएं संचालित की जा रही है तथा बताइए इनसे रोजगार वृद्धि या सृजन कैसे हो रही है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, आप भारत के संविधान में स्थापित अनुच्छेद पंद्रह चार और पंद्रह पाँच के प्रावधानों पर कैसे विचार करना चाहेंगे?
अथवा में भारत सरकार द्वारा अपनाई गई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के नए five plus three plus three plus four design में स्कूली पाठ्यक्रम और शिक्षा शास्त्र का पुनर्गठन किया है। क्वेश्चन नंबर फोर है, संस्कृति को परिभाषित कीजिए तथा संस्कृति के कुछ महत्वपूर्ण कार्यों की रूपरेखा तैयार कीजिए। अथवा में कुटुंब न्यायालय की अवधारणा और उसके क्षेत्राधिकार का वर्णन कीजिए। क्वेश्चन नंबर फाइव है, भारत में कुपोषण से निपटने के लिए आई सी डी एस के संदर्भ और उद्देश्य की चर्चा कीजिए। अथवा में असंक्रामक बीमारियों पर एक टिप्पणी लिखिए।